मुड़ा पाने थाना शेत्रो के नेशनल हाईवे जीरो पॉइंट पर रिस्तेते रेनौल्ड एजनसी के बराबर में अग्यात शव पढ़ा दे शेत्रोवासियों में संसनी फैल दे जिसकी सूषना शेत्रोवासियों ने पुलिस को दी मौके पर पहुची पुलिस ने शव की तलाशी ली मगर पहचान का कोई भी प्रमाण नहीं मिला जिसके बाद पुलिस ने शव को अपने कबजे में लेकर पंचिनामा भर कर पोस माचम के लिए मुरादाबाद भेज दिया मौतक की उम्र लगभग 60 वर्ष बताई जा रही है मौई जीरो पॉइंट के करीब अग्यात शव मिलने की संख्यात तीन हो गई और अभी तक किसी भी शव की शिनात नहीं हो पाई आपको बता दें कि शुक्रवार को राभिया फैक्टरी मौलागर के पास शांग के समय हाईवे के किनारे लगभग 55 वर्ष ये व्रद का शव मिला था जिसके दो दिन बाद मिलक कामरू रेनॉल्ड एजन्सी के करीब 60 वर्ष ये व्रद का शव पड़ा मिला इन दोनों शबों से पहले ट्रेन से कटा हुआ लगवख 35 वर्शे युवक का शब मिला था अभी तक तीनों शबों की पहचान मुडा पांडे पुलिस द्वारा नहीं हो पाई है गौर तलब है कि मुडा पांडे पुलिस ने अग्यार शब की शिनाक्त के लिए फोटो शोशल मीडिया पर अपलोड कर दिये है जिससे अग्यार शब की पहचान हो सके